पूरासी में जो हुआ देश कभी भी उस काले पुरुष्ट को भूल नहीं सकती है। कॉंग्रेश को हैतियासिक बहुमत मिला था है। उस आंधी में हम भी लगभग पुरी तरह से खत्प हो गए लेकिन हम हताश नहीं हुए। इसन चौरासी में जो हुआ देश कभी भी उस काले पुरुष्ट को भूल नहीं सकती है। और उसके बाद जो चुना हुआ कॉंग्रेश को हैतियासिक बहुमत मिला था। भावनाओं से भरा हुआ वो माहोल एक इमोशनली चार्ज एक्मोस्पियर और उस आंधी में हम भी लगभग पुरी तरह से खत्प हो गए थे। लेकिन हम हताश नहीं हुए हम निराश नहीं हुए हम लें किसी और में दोस्त जुनने की कोशिश नहीं कि आरोप प्रति आरोप की चक्र में हम नहीं पड़े हम चले गए फिर एक बार जनता जनारदन के बीश हमने जमीन पे काम किया हमने अपने संगठन को मजबूत किया और तब जाकर आज हम यहां पहुंचे हैं दो लोग सभा सीटों के साथ शुरू वास्थफर 2019 में 303 सीटों तक पहुंच गया है कि आज आरत को रोकने के लिए हमारी इस नीव पर चोट की जा रहा है सम्वेधानिक संस्था ओपर प्रहार किया जा रहा है उन्हें बद्धनाम करने का अभियान छड़ा जा रहा है जो लोग प्रश्टाचार में लिप्त है उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती है तो एजन्सिया अपना हमला किया जाता है जब कॉड को इफ्यासला सुनाता है तो कॉड पर सवाल उठाये जाते हैं आप सब देख रहे हैं कुछ दलोने मिलकर प्रश्टाचारी बचाव अभ्यान छेड़ा हुआ हुआ है सम्वेधानिक संस्था ओपर प्रहार किया जा रहा है उन्हें बदनाम करने का अभ्यान छेड़ा जा रहा है उनकी क्रेडिबिलिटी उनकी विश्व स्रिजा खत्म करने की साजीश की जा रही है जो लोग प्रश्टाचार में लिप्त है उन पर जब एजन्सियां कारवाई करती है तो एजन्सियों पर हमला किया जाता है जब कॉड कोई फैसला सुनाता है तो कॉड पर सवाल उठाये जाते हैं ना एक प्रानाली पर हमले होते हैं आप सब देख रहे हैं कुछ दलोने मिलकर ब्रश्टाचारी बचाओ अभ्यान छेड़ा हुआ है आज ब्रश्टाचार में लिप्त जितने भी चेह रहे हैं वो सब एक साथ एक मंच पर आ रहे हैं पूरा देश ये देख रहा है देश समझ रहा है साथियों ब्रश्टाचार ने हमारे देश का बहुत नुक्षान किया है दिमक की तरह देश को खोखला किया है ब्रश्टाचार ने देश की जनता देख रही है कि पहले की सरकारों ने किस तरह ब्रश्टाचार के खिलाब कारवाई के नाम पर केवल खाना पूरी की थी लेकिन पिछले नव साल में भाजपा सरकार ने ब्रस्टाचार के खिलाब जो अभ्यान चलाया उसने आज ब्रस्टाचार और ब्रस्टाचारियों दोनों की जड़े हिला दिये कि यह इस बात का प्रमाण है कि जब भाजपा आती है तो ब्रस्टाचार भागता है साथ क्यों आपको याद होगा कॉंग्रेस के नेता कभी कहा करते थे जनसंग के जमाने बड़े-बड़े नेता कहते थे जनसंग को जड़ से उखाड़ कर फैक देखें कॉंग्रेस कहती है कि मोदी तेरी कब रख देगे यह वो पार्टी नहीं है जो अख़बारों से टीवी स्क्रीन की चमक से पैदा हुई हो साथ क्यों आपको याद होगा कॉंग्रेस के नेता कभी कहा करते थे जनसंग की जमाने से बड़े-बड़े नेता कहते थे जनसंग को जड़ से उखाड़ कर फैक देगे यह उनके बड़े-बड़े नेता भूलते से जी और आज की कॉंग्रेस कहती है कि मोदी तेरी कभर खुदेगी जनसंग को मिटाने की भाजपा को मिटाने की अनेक बार साजी से हुई और यह तो वो लोग हैं जिनोंने मुझे भी जलबे डालने के लिए क्या क्या जाल नहीं बिशाई लेकिन वो पूरी तरह नाकाम रहे और हम बचे हैं हम फले हैं फुले हैं तो जनता जनारदन के आशिरवाद से देश-वाश्यों के प्यार से बढ़े देश-वाश्यों का पार प्रेम यही तो हमारी पूझी है यही हमें समर्चामर्फन देता है यही हमें शक्ति देता है देश-वाश्यों के आगे सिरवाद से हम आगे बड़े हैं बढ रहे हैं और बढ़ते ही रहेंगे यह वो पार्टी नहीं है जो अख़बारों से टीवी स्क्रीन की चमक से पैदा हुई हो यह भाजपा भाजपा ट्वीटर हैंडलो और यूटूब के चैनलों से पैदा नहीं हुई है यह भाजपा अपने कारकर्टाओं के त्याग तपस्या से बनी हुई भाजपा जमीन पर कायम करके आगे बड़ी भाजपा गाहों में खेत खलियानों में गरीबों के साथ कंदा से कंदा बिलाकर तपकर के आगे बड़ी है झाल झाल